Hello everyone, frolic stage पर मैं संगीता भटेजा आप सभी का स्वागत करती हूँ। फ्रेंड्स, cake बनाने के लिए हमें पहले बेसिक स्पंज बनाना होता है। यही आज मैं आपके साथ शेयर कर रही हूँ कि ये स्पंज आप घर पर किस तरीके से आसानी वे से बना सकते हैं। हम यहाँ दो तरह के स्पंज बना के दिखाएंगे, एक पाइनएप्पल, एक चॉकलेट स्पंज। आप इसे बनाइएगा। इसी तरीके से आप सभी तरह के स्पंज घर पे ही easy वे में विदाउट एग बना सकते हैं। तो देखिए ये किस तरीके से बनते हैं। frolic stage को लाइक और सब्सक्राइब करना बिल्कुल ना भूलिएगा और शेयर भी कीजिएगा ताकि ये औरों के भी काम आए। Thank you. Pineapple cake का बेस बनाने के लिए हमें चाहिए सौ ग्राम मैदा, एक सौ पच्चीस ग्राम मिल्क मेड। ये होममेड मिल्क मेड है, मैंने घर पे बनाया है। इसकी recipe मैं पहले ही डाल चुकी हूँ। चालीस टू पैंतालीस ग्राम के आसपास बटर लेना है, ये भी होममेड है। वन टीस्पून लेना है आपने baking powder, one four teaspoon baking soda, few drops yellow colour and one four teaspoon pineapple essence, एक कप दूध। मिल्क मेड में बटर को ऐड करेंगे। ये जब अच्छे से बीट हो जाएगा then हम इसमें pineapple essence one four teaspoon, few drops इसमें आपने येलो कलर का ऐड करना है और इसे मिक्स करना है। जिस भी कंटेनर में आप इसे bake करेंगे उसे घी द्वारा ग्रीस कर लेंगे। घी लगा के आप इसमें चाहें तो थोड़ा मैदे को डाल सकते हैं, इसे डस्टिंग कहते हैं। ये हमारा कंटेनर तैयार है। इसमें हम वन टीस्पून के आसपास लेंगे बेकिंग पाउडर बेकिंग पाउडर और one four teaspoon baking soda डाला है। आप चाहें तो इसे छलनी में छान भी सकते हैं ताकि ये प्रॉपर मिक्स हो जाए। अब हम इसमें दूध को ऐड करेंगे। थोड़ा थोड़ा करके दूध डालना है। दूध को आप हमेशा थोड़ा थोड़ा करके ही ऐड कीजिएगा। ये देखिए, इस तरीके का बैटर हमने तैयार करना है। आधा कप दूध इसमें यूज हुआ है।
इसे कंटेनर में डालने के बाद सेंटर से आप थोड़ा थोड़ा बैटर को साइड्स में करेंगे। इससे जो इसके अंदर एयर होती है वो निकल जाती है और जो cake एक्स्ट्रा फूलता है वो नहीं फूलेगा। अब इसे एक बार थोड़ा सा टैप करके प्री हीट ओवन में दो सौ डिग्री सेंटीग्रेड पर पच्चीस मिनट के लिए अब हम इसे bake करेंगे। पच्चीस मिनट में ये cake तैयार हो गया था। मैंने एक टूथपिक को इस तरीके से सेंटर में इंसर्ट करके इसको चेक किया था। टूथपिक बिल्कुल क्लीन निकलनी चाहिए। Then अब ये कुछ ठंडा भी हो गया है। अब हम इसे प्लेट में निकाल लेंगे। देखिए फ्रेंड्स, कितना सॉफ्ट, कितना स्पंजी ये हमारा स्पंज तैयार हुआ है पाइनएप्पल का। ब्लैक फॉरेस्ट cake बनाने के लिए हम लेंगे हंड्रेड ग्राम मैदा, डेढ़ सौ ग्राम के आसपास मिल्क मेड, पैंतालीस ग्राम के आसपास butter, one teaspoon vanilla essence, one tablespoon cocoa powder, one teaspoon लेना है बेकिंग पाउडर और वन फोर टीस्पून लेना है baking soda, half cup milk. मैंने यहाँ दूध का इस्तेमाल किया है, आप चाहें तो पानी का इस्तेमाल कर सकते हैं या फिर सोडा वाटर का भी आप इसमें इस्तेमाल कर सकते हैं। तो सबसे पहले मैं ये cake कुकर में बना रही हूँ। कुकर के लिए पहले ये हमने सीटी को निकाल देना है और इस तरीके से कुकर में ये लीड लगा के रखनी है। इसे गर्म होने के लिए रख देंगे। मैंने ये कंटेनर को ग्रीस कर लिया है। कंटेनर मेरे पास बहुत सी रिक्वेस्ट आई थी कि cake का बर्तन खरीदना जरूरी है, बिल्कुल जरूरी नहीं है। जो भी शेप का cake बनाना चाह रहा है, जैसे राउंड शेप के लिए मैंने ये कंटेनर लिया है। आप मिल्क मेड और बटर को पहले बीट करेंगे। कंडेंस मिल्क और बटर को अच्छे से बीट करेंगे। कंडेंस मिल्क बनाने की recipe मैं पहले ही अपलोड कर चुकी हूँ, आप चाहें तो देख सकते हैं। इसमें हमने कर देंगे one four teaspoon baking soda. आप मेजरिंग स्पून से चाहे तो उससे भी मेजर करके डाल सकते हैं। वन टीस्पून के आसपास बेकिंग पाउडर, थोड़ा सा दूध, और मैदा, थोड़ा सा दूध का और इस्तेमाल करेंगे, साथ ही कोको पाउडर को भी ऐड करेंगे। ये इस तरीके का आपको बैटर तैयार करना है और इसे कंटेनर में डाल के इसे सेंटर से थोड़ा सा करेंगे, एयर निकल जाए ताकि इसमें से। अब इसको थोड़ा टैप करेंगे। Then हमारा जो ये ओवन गर्म हो गया है यानी कि कुकर, इसमें इसको रख के ढक्कन को बंद कर देंगे और तकरीबन पच्चीस मिनट तक इसे इसी तरीके से bake होने देंगे। पच्चीस मिनट हो गए हैं। अब हम इसको एक बार चेक कर लेते हैं। पिक या नाइफ को सेंटर में इंसर्ट करके देखेंगे, वो बिल्कुल क्लीन आना चाहिए। ये हमारा CAKE तैयार है, अपने आप से ठंडा होने देते हैं। ये हमारे बेसिक केक्स तैयार हैं। इन्हें बिल्कुल ठंडा होने देंगे। ठंडा होने के बाद हम इसे एक कंटेनर में बंद करके रख लेंगे। जब भी, भी आपको CAKE की आइसिंग करनी है तो उससे कम से कम पाँच से छह घंटे पहले ये बेस तैयार होना चाहिए। बिल्कुल ये ठंडा होना चाहिए। कोशिश कीजिएगा कि आप एक दिन पहले यानी कि एक रात पहले ही इसे बना दें। इसी तरीके से आप वेनिला CAKE का भी बेस तैयार कर सकते हैं। यही मेथड रहेगा, यही बेस है। इसमें सिर्फ हमने वेनिला एसेंस का यूज करना है। मैंने आपको ये दो तरह के बेस, पाइनएप्पल और चॉकलेट वाला बेस बताया है। ये ब्लैक फॉरेस्ट के लिए भी काम आता है, यही बेस काम आता है, और हमारा CHOCOLATE CAKE के लिए भी यही बेस का। ये देखिए फ्रेंड्स, कितने सॉफ्ट और स्पंजी बेस हमारे तैयार हैं। दो तरह के बेस हमने बनाए हैं, पाइनएप्पल बेस और चॉकलेट बेस। आप इसे ट्राई कीजिएगा और frolic stage को लाइक और सब्सक्राइब करना बिल्कुल मत भूलिएगा। अगर आपको ये पसंद आए तो आप इसे शेयर भी कीजिएगा। Thank you.